क्या इस lockdown के दौरान आपका भी वेट बढ़ गया है? तो यकीन मानिए आप अकेले नहीं हैं। Well, there is a biological reason behind those extra counts. एक तो कोरोना पैंडेमिक का स्ट्रेस और दूसरी तरफ फाइनेंसेस, बिजनेस, नौकरी, ये सब प्रॉब्लम्स कहीं ना कहीं हमारे मन में एंजाइटी पैदा करते हैं और यही एंजाइटी की वजह से हमें हंगर पैंग्स होते हैं। We tend to eat more because we find comfort in food. Experts भी यही मानते हैं कि जब हम स्ट्रेस में होते हैं तो हमें ज़्यादा खाने की इच्छा होती है, बार बार क्रेविंग्स होती हैं और रिजल्ट होता है वेट का बढ़ना। तो अगर कुछ एक्स्ट्रा किलोज गेन कर लिए हैं तो मेरा आज का वीडियो है आपके लिए। आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसा weight loss diet plan share कर रही हूँ जो कि बहुत ही ईजी टू फॉलो है और जिसकी हेल्प से आप 10 दिन में 4 से 5 किलो वजन आसानी से कम कर सकते हो। इसे थायराइड पेशेंट्स, PCOD patients, वो महिलाएं जिनकी डिलीवरी हुई है, सभी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट मैं आपको बता दूं कि इस weight loss diet plan में हम intermittent fasting करने वाले हैं। फास्टिंग का नाम सुनकर डरने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। 12 घंटे का रेस्ट देंगे अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को और 12 घंटे के बीच में कुछ खाएंगे, तो बहुत ईजी है ये weight loss diet plan. चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सुबह की शुरुआत करेंगे 7 बजे के इस येलो ड्रिंक के साथ। ये ड्रिंक आपकी इम्यूनिटी तो बढ़ाएगा ही, साथ ही साथ आपके मेटाबॉलिक रेट को भी बूस्टअप करेगा, जिससे weight loss प्रोसेस आपका स्पीड अप हो जाएगा। कैसे बनाना है चलिए देख लीजिए। आपको लेना है एक ग्लास गर्म पानी, उसमें आपको ऐड करना है आधा नींबू। नींबू आपकी ब्लॉटिंग को रिड्यूस करता है, डाइजेशन को इम्प्रूव करता है, साथ ही साथ मेटाबॉलिक रेट को स्पीड अप करता है। और नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो आपने ऐड करना है वो है 1/4 चम्मच Turmeric यानी कि हल्दी। हल्दी एक नेचुरल antioxidant है, साथ ही साथ नेचुरल एंटीबायोटिक का भी काम करती है, इम्यूनिटी बढ़ाती है और आपके हार्ट की फंक्शनिंग को, लिवर की फंक्शनिंग को बेहतर बनाती है। तो इस तरह से इन दोनों चीज़ों को ऐड कर लीजिए गर्म पानी में और ये आपका मॉर्निंग ड्रिंक रेडी है। 7 बजे इसलिए पीना है क्योंकि हम 12 घंटे की फास्टिंग करने वाले हैं और 12 घंटे में ही अपना खाना कंप्लीट करने वाले हैं। तो 12 घंटे की डाइट आपको बता रही हूँ, बाकी के 12 घंटे आपको कुछ नहीं लेना है, तो इसलिए 7 to 7 बता रही हूँ। अगर आप 6 बजे लेना चाहें तो 6 to 6 रहेगा फिर आपका ईटिंग रूटीन। इसी तरीके से अगर आप 8 बजे लेना चाहें तो 8 to 8 रहेगा और उसके बाद आप कुछ नहीं खाएंगे। तो 12 घंटे रेस्ट देना है पूरा अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को। तो सुबह ये आपको पीना है।
लाला 9 बजे है टाइम ब्रेकफास्ट का। ब्रेकफास्ट में अगर आप प्रोटीन लेते हैं तो प्रोटीन आपकी satiety hormones को एक्टिवेट करता है, लंबे समय तक आपका पेट फुल रहता है और क्रेविंग्स कम होती हैं। Let me tell you, चाहे आप कोई भी डाइट प्लान क्यों ना फॉलो कर रहे हो, ब्रेकफास्ट को कभी भी स्किप नहीं करना चाहिए। Breakfast is the most important meal of your day और ब्रेकफास्ट में प्रोटीन ज़रूर ज़रूर आपको ऐड करना चाहिए। फिलिप्स रिसर्च में भी पता चला है कि अगर आप ब्रेकफास्ट में 30 ग्राम ऑफ प्रोटीन लेते हो तो ये आपकी एपेटाइट को कर्ब करता है, साथ ही साथ आपके weight loss प्रोसेस को भी स्पीड अप करता है। तो ब्रेकफास्ट में ये प्रोटीन स्मूदी कैसे बनानी है, चलिए देख लीजिए। इसे बनाने के लिए आपको चाहिए एक केला या कोई भी फ्रूट जो आपको पसंद हो। एप्पल ले सकते हो आप, मैंगो ले सकते हो, स्ट्रॉबेरीज ले सकते हो और एक ग्लास दूध, साथ ही साथ प्रोटीन पाउडर लेंगे। मैं यूज करती हूँ ओजीवा का protein and herbs for women. ये protein powder specially women body के लिए डिजाइन किया गया है। इसमें कोई एडेड शुगर नहीं है, प्रिजर्वेटिव्स नहीं है और ये मेटाबॉलिक रेट को इम्प्रूव करने में बहुत बहुत अच्छा है। प्रोटीन तो इसमें है ही, साथ ही साथ एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स एंड विटामिन्स भी हैं जिनकी आज हमें बहुत बहुत ज़रूरत है। इसमें है guduchi, green tea and cinnamon extract जो कि आपके मेटाबॉलिक रेट को इम्प्रूव करते हैं। यानी प्रोटीन तो आपके अंदर जा ही रहा है, साथ ही साथ हर्ब्स भी आप कंज्यूम कर रहे हो। It is great for hormonal balance because इसमें है shatavari, flax seeds, tulsi and curcumin extract. Soya free है ये प्रोटीन पाउडर, ग्लूटेन फ्री है और आर्टिफिशियल स्वीटनर्स या प्रिजर्वेटिव्स इसमें नहीं ऐड किए गए हैं। It makes a complete nutritious drink for you and helps you manage your balance of proteins in your diet. तो इसे बनाने के लिए क्या करना है, केला कट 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 करके आप मिक्सी के जार में डालिए, इसमें एक ग्लास दूध ऐड कीजिए और एक स्कूप ओजीवा प्रोटीन पाउडर डाल दीजिए। ब्लेंड कर लीजिए इसको अच्छे से and your breakfast is ready. इस ब्रेकफास्ट में हम कोई आर्टिफिशियल स्वीटनर नहीं ऐड कर रहे हैं, कोई घी, कोई चीनी, एक्स्ट्रा कार्ब्स हम नहीं ले रहे हैं। कंप्लीटली फैट फ्री है हमारा ये ब्रेकफास्ट। इसका टेस्ट बहुत बहुत डिलीशियस होता है, चॉकलेट फ्लेवर में है ये। And let me tell you, जब से मैंने ये प्रोटीन स्मूदी लेनी शुरू की है ब्रेकफास्ट में, मैं पूरा दिन एनर्जेटिक रहती हूँ। साथ ही साथ हॉर्मोन्स की प्रॉब्लम मुझे थोड़ी बहुत थी, पीरियड्स अप एंड डाउन रहते थे, वो कम्प्लीटली नॉर्मल हो गए हैं क्योंकि इसमें शतावरी है। शतावरी विमेन हार्मोन हेल्थ के लिए बहुत बहुत अच्छी होती है। तो ब्रेकफास्ट में आपको ये स्मूदी लेनी है। OZiva protein and herbs की एक बहुत ही खास बात है, वो ये है कि ये आपके वेट को तो मैनेज करता ही है, प्रोटीन आपको प्रोवाइड करता ही है, साथ ही साथ आपकी स्किन और आपके बालों के लिए भी बहुत बहुत अच्छा होता है। तो मेरे हिसाब से लेडीज़ के लिए, विमेन के लिए इससे बेहतर प्रोटीन सोल्यूशन और कोई हो नहीं सकता है। तो यूज़ कीजिए इसको अपनी डेली डाइट में और बेहतरीन नतीजे आपको मिलेंगे। OZiva protein and herbs का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके इसे अपने लिए खरीद सकते हैं।
अब बढ़ते हैं मिड डे मील की तरफ। 9 o'clock आपने ब्रेकफास्ट किया, 12:30 तक छोटी छोटी भूख आपको लग जाएगी और उस छोटी छोटी भूख को मिटाने के लिए आपने लेना है हेल्दी स्नैक। यहाँ मैंने उबले हुए चने लिए हैं और उसमें खीरा, टमाटर, प्याज काट लिया है। इस तरह की सैलेड आपकी भूख भी मिटाएगी, थकान दूर करेगी और आप लंच में ज़्यादा कंज्यूम नहीं करोगे क्योंकि इसके अंदर बहुत सारा फाइबर है। तो इसे आप मंच कर लीजिए 12 12:30 के बीच में। ये हो गया आपका मिड डे मील। वेल, अगर ब्लैक चना नहीं खाना चाहें तो आप व्हाइट चना बॉईल करके इस तरह से सैलेड बना के खा सकते हैं, राजमा को कर सकते हैं इस तरह से, या फिर स्प्राउट्स खा सकते हैं, या फिर भुने चने भी खा सकते हैं। तो चॉइस आपकी है, बहुत सारे ऑप्शंस हैं आपके पास। आप इन सारे ऑप्शंस में से कुछ भी अपने मिड डे मील में कंज्यूम कर सकते हैं। वेल, लंच का टाइम है 1:30 से 2 बजे के बीच में। लंच में प्रेफरेबली एक ग्रीन वेजिटेबल ज़रूर ज़रूर लीजिएगा और ग्रीन वेजिटेबल जो है वो सीजनल होनी चाहिए। जैसे अभी गर्मियां हैं तो लौकी, तोरी, टिंडा, पालक ये सब आप ले सकते हो। साथ ही साथ आप ग्रीन चटनी ज़रूर अपने मील्स में ऐड कीजिए, चाहे वो लंच हो चाहे वो डिनर हो। ग्रीन चटनी जो कि धनिया, पुदीना और करी पत्ता से बनाएंगे, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को बहुत ही स्ट्रॉन्ग बना देगी और ब्लॉटिंग बिल्कुल भी नहीं होने देगी। एंड दही ज़रूर ऐड करनी है। दही में लैक्टिक एसिड होता है, साथ ही साथ गुड bacteria होता है जो कि आपकी गट हेल्थ को सुधारता है। तो दोपहर को एक कटोरी दही ज़रूर खाइए, एक कटोरी ग्रीन वेजिटेबल चटनी ज़रूर कंज्यूम करनी है और रोटी 1 से 2 आप ले सकते हो। अगर आप ज़्यादा फिजिकल वर्क करते हो तो 2 चपाती भी ले सकते हो। अगर आप डेस्क पे बैठे रहते हो, कंप्यूटर लैपटॉप पे ही सारा दिन काम करना है तो 1 चपाती is enough. तो इस तरह से आपको लंच करना है। तकरीबन 4 बजे के करीब आप ग्रीन टी ले सकते हो, आप मेरा डाइजेस्टिव ड्रिंक ले सकते हो, उसकी रेसिपी मैंने आपको बताई हुई है। जीरा, अजवाइन और करी पत्ता इक्वल अमाउंट में आपको लेना है, उनको पीस लेना है और उस पाउडर का आधा चम्मच आपने एक गिलास गर्म पानी में डालना है और उसमें आधा नींबू निचोड़ना है। तो इस ड्रिंक को आप ले सकते हो, या फिर अगर आप चाय पीना चाहते हो तो बिना चीनी वाली चाय आप पी सकते हो। अगर आप कोई फ्रूट खाना चाहते हो 4 बजे के करीब तो वो भी खा सकते हो, या फिर आप 8 से 10 भीगे हुए बादाम या 5 से 6 मुनक्के खा सकते हो। चॉइस आपकी है, शाम को जो भी आप लेना चाहें। बढ़ते हैं डिनर की तरफ। डिनर 6:30 और 7 के बीच में आपको कर लेना है। 7 बजे से लेट नहीं करना है क्योंकि फिर 12 घंटे हम फास्टिंग में रहेंगे। पानी आप पी सकते हो बीच में, लेकिन और कुछ नहीं खाओगे। तो 7 बजे आपका डिनर कंप्लीट हो जाना चाहिए। डिनर में no carbs at all, carbs हम कंज्यूम नहीं करेंगे बिल्कुल भी। डिनर में आप ले सकते हो एक कटोरी मूंग दाल। मूंग दाल बॉइल्ड होनी चाहिए और उसमें आप एक चम्मच घी ऊपर से डाल सकते हो, या फिर आप मिक्स वेजिटेबल सूप ले सकते हो। तो ये 2 ऑप्शंस हैं आपके पास।
तो इस तरह से ये पूरे दिन का डाइट प्लान आपको फॉलो करना है। 10 से 15 दिन इसको फॉलो करके देखिए, आपकी बॉडी में एक नई एनर्जी आएगी और साथ ही साथ आपका वेट जो है वो बहुत ही तेज़ी से लूज होता जाएगा, क्योंकि आप बिल्कुल भी कार्ब्स नहीं कंज्यूम कर रहे हो, ना ब्रेकफास्ट में ना डिनर में, लंच में कार्ब्स ले रहे हो, कोई चीनी नहीं ले रहे हो, घी कितना ले रहे हो, सिर्फ दोपहर की सब्जी में थोड़ा सा घी या तेल डल रहा है या फिर रात को दाल में एक चम्मच घी खा रहे हो, तो हेल्दी न्यूट्रिशन मिल रहा है। साथ ही साथ आप फाइबर कंज्यूम कर रहे हो, प्रोटीन रिच डाइट ले रहे हो, तो ये फुल प्रूफ डाइट है, इससे वजन आपका गिरता ही गिरता है। Remember, weight loss is 80% diet and 20% exercise. Exercise के लिए भी थोड़ा सा टाइम निकालना पड़ेगा ऑब्वियसली। 30 से 40 मिनट की वॉक या कोई एक्सरसाइज जो आपको पसंद हो, एरोबिक्स, जुम्बा, स्विमिंग, बैडमिंटन खेलना चाहते हो वो खेल सकते हो, प्राणायाम, योगा, जो भी आप करना चाहो 30 से 40 मिनट जरूर कीजिए। विद इन 10 डेज आपका वेट जरूर शेड होगा, 4 से 5 किलो आराम से जाएगा। ये फॉलो करके देखिएगा, नतीजे मेरे साथ शेयर कीजिएगा। कैसा लगा ये वीडियो जरूर कमेंट करके मुझे बताइएगा। लाइक का, थम्स अप का बटन है नीचे, उसे जरूर जरूर दबाना है आपने, और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स, फैमिली एंड रिलेटिव्स के साथ, सोशल मीडिया पर, व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर पर, जहां भी आप लोगों के साथ मिलते जुलते हैं, लोगों के साथ कनेक्ट करते हैं। तो मैं आपसे मिलूंगी एक और अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए take good care of yourself, bye bye.